देखिए पोर्तुगीज वॉर में उससे पढ़ने से पहले कुछ कुछ चीजें आप लोग जान लीजिए पोरीफेरा के बारे में। पोरीफेरा के बारे में पहले बात कुछ जान, जान लीजिए, ठीक है। हम्म, क्या लिखे थे सब? हाँ, ये कब हुआ तो बेटा, ये कब हुआ था अब हिस्ट्री वाले लोग जानेंगे। पोर्तुगीज का वॉर जो हुआ था बहुत ही पहले हुआ था, मुझे भी याद नहीं बेसिकली आता है कब हुआ था। बहरहाल उसको छोड़िए, डायग्राम पे आइए, कब हुआ था, कैसे हुआ था। We will not here for the SST classes. देखो बेटा ध्यान से, जो हम लोग फाइलम पढ़ने वाले हैं, फाइलम पोरीफेरा, ठीक है, पोरीफेरा, कुछ कुछ बातें जान लीजिए। नाम से मतलब निकल रहा है pori is equal to pore and fera is equal to around the body, around the body, यानी इनके बॉडी के मतलब पूरे के पूरे बॉडी पे बहुत ज्यादा क्या होंगे, पोर होंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे क्या है, अब हम लोग पोरीफेरा स्टार्ट कर रहे हैं, इसके बॉडी के अराउंड बहुत सारे पोर होंगे, तो पहले इसके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं, ठीक है। इसका पहले डायग्राम देखते हैं कि डायग्राम होगा तो होगा कैसा, ठीक है। देखो बेटा ध्यान से, ठीक है, आज देखिए तो डायग्राम क्या है, बेसिकली डायग्राम बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल डायग्राम है। कोई एक ये डायग्राम ऐसा है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मैंने पहले ही बोला था कि first we know about the example, because, because देखो बेटा यहाँ पे आप लोग इसके एग्जाम्पल के बारे में नहीं जानते हो, आप लोग इसके बारे में नहीं जानते हो, बहुत ही पहली बार आप लोग पढ़ रहे हो, तो इसका एग्जाम्पल समझ लो, एग्जाम्पल समझ लो। मैं यहाँ लिखूँगा Ascon, Sycon, Spongilla, Spongilla, Ascon, Sycon and Spongilla. ये तीन एग्जाम्पल अभी के लिए दिमाग में बैठा लो थोड़ी देर के लिए, अभी अपने आप ये लर्न हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है। अब पढ़ते कैसे हैं वो देखते जाइए यहाँ पे। देखो बेटा, जैसा कि देखो बेटा, इसको पहली कंडीशन ये है कि हम कुछ बातें बताने जा रहे हैं, उसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा तो हो सकता है कि आप लोग के माइंड में बैठ जाए। इसके बॉडी पे छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, छोटे-छोटे पोर्स होते हैं इसके बॉडी पे, पूरे बॉडी पे छोटे-छोटे पोर्स होंगे।
ठीक है, बॉडी में छोटे छोटे पोर्स होंगे, पहली चीज। दूसरी चीज जान लीजिए, जो दूसरी चीज हम बताने वाले हैं उसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। देखो इसके बॉडी पे इस तरह कांटे होंगे, इस तरह ये कांटे होंगे, ठीक है, ये कांटे होंगे, यहां पर भी कुछ ऐसे कांटे होंगे, ठीक है। अब जब ये स्ट्रक्चर अगर आपके दिमाग में बैठ गया तो समझ जाइए कि आधा से ऊपर आंसर आप लोग का कंप्लीट हो गया। पहली बात, एक बात जान लीजिए, दे ऑल आर मराइन। अब कोई हमको बता सकता है कि व्हाट इज मराइन, ये मैराइन क्या होता है, कोई बता सकता है हमको? हाँ, live in water, which type of water, which type of water. देखो बेटा पूरे Biology में, ठीक है, हाँ गुड गुड अरेनियस। देखो बेटा पूरे Biology में, पूरे Biology में केवल दो चीज याद रखिएगा, क्योंकि आज तक वाटर को केवल दो ही कैटेगरी में divide. Okay Amar, no problem, okay later you, uh, just uploaded the video, you have to see that, listen very carefully. पहला पॉइंट, अगर पहला पॉइंट हम लोग लिखें कि लिख सकते हैं they all are marine, they all are marine. अब देखो बेटा ये मैराइन वाटर जो होता है पूरे Biology में केवल दो ही वाटर का यूज हुआ होता है, एक बोला जाता है फ्रेश वाटर और एक बोला जाता है मैराइन वाटर। पूरे Biology में आप लोग फिजिक्स पढ़ते हो तो उसमें बहुत सारे वाटर पढ़ते हो, चाहे नॉर्मली आप पढ़ते हो इम्प्योर वाटर, प्योर वाटर, तो वो सब छोड़ दीजिए, वो सब बिल्कुल छोड़ दीजिए। Biology में केवल दो वाटर का यूज होता है, एक होता है मैराइन वाटर और एक होता है फ्रेश वाटर। मैराइन वाटर को बोलते हैं they all are marine, it means live in marine water. Marine water, marine water को बोलते हैं सॉल्टी वाटर, यानी समुद्री पानी। ठीक है, समझ में आ गया होगा इतनी बातें। तो ये चीज दिमाग में बैठा लीजिए, पहली चीज। अब इसके स्ट्रक्चर के बारे में कुछ पढ़ते हैं बेटा, देखो ध्यान से। सब लोगों ने स्पंज देखा होगा, जैसे मेरे हाथ में एक स्पंज है, मेरे हाथ में ये एक स्पंज है, मैं एज अ डस्टर इसको यूज करता हूँ, जबकि ये स्पंज है क्योंकि इसके साफ बहुत अच्छा होता है। देखो ध्यान से, अगर स्पंज को, जैसे मान लो कि ये स्पंज है, मैंने इसको क्या किया, ऐसे दबाया, ऐसे दबाया, ऐसे दबा करके, ठीक है, इसको पानी में रख दिया, इसको ऐसे दबाएँगे दबाएँगे, जैसे दबाएँगे और पानी में दबा करके पानी में रख देंगे तो ये पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा, पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा। पहली चीज क्यों एब्जॉर्ब कर लेगा, इसका मतलब ये हुआ कि इसके बॉडी में जगह-जगह छोटे-छोटे क्या हैं, पोर्स हैं। ये पॉइंट सबको समझ में आया कि नहीं आया? से यस और no, then we will proceed. से यस और नो। गुड, चलो बहुत इजी इजी वर्ड में समझते रहो बेटा, बहुत इजी इजी वर्ड में, कोई दिक्कत नहीं होगा। No problem, no problem. Late होता है बेटा, ठीक है, लेट होते रहते हैं, कोई बात नहीं। चलिए आते हैं, देखते हैं बेटा, ध्यान से देखो यहाँ पे, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स देखो। इस तरह इसके भी बॉडी में, इसकी भी जो बॉडी हो रही है, देख रहे हो, इसके बॉडी में जगह जगह पोर्स हैं। इन पोर्स को बोलते हैं ऑस्टिया। ऑस्टिया नाम याद कर लीजिए। Numerous pore which are present around the body on the animals of phylum Porifera is called as ostia. ये याद होना चाहिए, ऑस्टिया। क्लियर। एक लार्ज पोर, बड़ा सा पोर ऊपर होगा, उसको बोलते हैं ऑस्कुलम। ये कई बार एनटीएसई में पूछा जा चुका है, एनटीएसई में डायग्राम बना देगा, ठीक है। इसको, इसको एरो करके क्वेश्चन मार्क कर देगा या ऊपर वाले को एरो करके क्वेश्चन मार्क कर देगा, तो आप लोग को बताना पड़ेगा कि क्या है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि दोनों दे देता है, कि दोनों क्वेश्चन मार्क कर देता है, यहाँ पे ए लिख देगा, यहाँ पे बी लिख देगा, चाहे वहाँ पे ए लिख देगा, यहाँ पे बी लिख देगा, नीचे ऑप्शन दे देगा कि ए बी क्या है, तो आप लोग को टिक करना पड़ता है। तो दैट इज ऑस्टिया और ऑस्कुलम, ठीक है। फिर इसके बॉडी पे न्यूमरस कांटे होते हैं, स्पाइंस होती हैं, कांटे होते हैं, जिसको बोलते हैं स्पिक्यूल्स। स्पिक्यूल्स, ये याद रखिए, स्पिक्यूल्स, ठीक है। ये बेसिकली समुद्र के अंदर होता है, यानी बी-, यहाँ पे चट्टान पे ये प्रेजेंट होगा, तो जिस, जिसके मदद से ये चिपकता है चट्टान से, सपोज कर लो अगर ये चट्टान है, यहाँ पे ये पूरा चट्टान है जिसपे ये चिपका है, इसको बोलते हैं स्टोलन। स्टोलन। ये डायग्राम समझ में आया? से यस और नो। डायग्राम समझ में आया? से यस और नो। क्योंकि बहुत सारे पॉइंट्स अभी बताते रहेंगे। से यस और no, fast, once again, good. चलो देखो बेटा, एक बार और देखो, एक बार और देखो, इस डायग्राम को एक बार और देखो, बहुत ध्यान से सुनो आप लोग, लिखो मत, पहले सुन लो ध्यान से तो अपने आप लिखाई हो जाएगी। देखो बेटा ध्यान से, ये डायग्राम है, ठीक है। सपोज, हाँ, तो ये डायग्राम है, इसके बॉडी पे खूब ढेर सारे, जैसे मान लो, अ, मेरे पास कुछ है भी नहीं इस समय प्रेजेंट टाइम में, तो हम दिखाते हैं आप लोग को। जैसे मान लो कि ये मेरा जो बॉटल है ये पूरा का पूरा एक, ये एक ऑर्गेनिज्म है, ये वाला, ये वाला एक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। तो इस बॉटल पे खूब ढेर सारे पोर बना दो, खूब ढेर सारे क्या कर दो, पोर बना दो, खूब ढेर सारे पोर बना दो, ठीक है। जब पोर, उस पोर को बोलेंगे ऑस्टिया, उस पोर को बोलेंगे ऑस्टिया। अब यहाँ टिप पर एक बहुत बड़ा पोर होगा, उसको बोलेंगे ऑस्कुलम। ये वर्ड समझ में आया कि नहीं आया? से यस और नो, से यस और नो समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, चलो अब ये एक एक चीज, अभी मैंने नाम केवल बताया, अभी इसका फंक्शन अभी आप सुनेंगे, ध्यान सुनिएगा ध्यान से। ऋषभ आपको नहीं समझ में आ रहा है, कृतिका आपको समझ में नहीं आ रहा है, अक्षय, शांतनु, रिप्लाई नहीं आ रहे हैं आप लोगों के, ठीक है, गुड। देखो बेटा आप ध्यान से, ठीक है। तो ऑस्टिया और ऑस्कुलम में डिफरेंस आप लोग जान गए। ऑस्टिया मतलब क्या होता है? Numerous pore around the body. तो सेकंड पॉइंट हो जाएगा numerous, numerous pore around the body, around the body called as ostia. A large pore at the top, at the top called osculum. ये सब समझ में आ रहा है सबको? ये सब समझ में आया है? दो, दो पॉइंट मैंने कैसे लिखा, ठीक है। देखो बेटा ध्यान से, अब नेक्स्ट पॉइंट देखो। नेक्स्ट, अभी मैं इसका वर्क नहीं बता रहा हूँ, बस मेन मेन पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ। अब इसके वर्क पे देखिए, देखो बेटा ध्यान से, ये एक एनिमल है, ठीक है। जब एनिमल है तो इसको खाना खाने की ज़रूरत होगी, ऑक्सीजन लेने की ज़रूरत होगी, whatever is that, just listen, just left it. देखो करता क्या है, बहुत ध्यान से सुनिएगा तब समझ में आएगा। जैसे मान लो, बहुत यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, ये अपने आप को, ये अपने आप को बहुत यहाँ पे मेरा, मेरा हाथ देखिए सब लोग, have you listen very very carefully, audio is clear, please response fast, good, visual is clear, audio visual is clear, good बेटा। चलो देखो ध्यान से, बहुत ध्यान से सुनो, मेरे हाथ को देखो सब लोग।
बेटा बहुत ध्यान सुनो मेरे हाथ को, ये जैसे ये है, ठीक है, ये है, फूला हुआ है, अभी फूला हुआ है, ये अपने बॉडी को दबाएगा, ठीक है, पानी में है, पानी के अंदर है ये, अपने बॉडी को दबाया फिर छोड़ दिया, तो क्या होगा? सोचो क्या होगा, बताओ, इस सोचो क्या होगा, जल्दी बताओ क्या होगा। बॉडी को अपने दबाया फिर छोड़ दिया, बताओ क्या होगा, जल्दी कोई रिप्लाई दे, जल्दी जल्दी reply they. Water will come out, good बेटा, चलो यहाँ तक कुछ पॉइंट्स तो बताए तुम, बहुत अच्छा बेटा। देखो ध्यान से, मैंने पहले ही बोला है बेटा, इसको समझ लो, इसको समझ लो एक स्पंज है ये, ये क्या है, एक स्पंज है। इस स्पंज को इस, अच्छा सोच, सोच छोड़ दो, ये बताओ ये एक स्पंज है, मैंने इसको खूब तेज दबाया, पानी में है ये, खूब तेज दबाया और छोड़ दिया थोड़ी देर तक, तो ये क्या करेगा स्पंज, ये स्पंज जो है वो क्या करेगा, क्या करेगा, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ क्या करेगा, जल्दी। गुड, क्या बाकी लोग को समझ में नहीं आ रहा है क्या? सही है नो? बाकी लोग को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सही है नो? बाकी लोग को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बाकी लोग को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? जल्दी बताइए। चलो बेटा यहाँ देखो बेटा ध्यान से, बहुत ध्यान सुनो, यहाँ पे ध्यान सुनो, ये अपनी बॉडी को जैसे ही दबाएगा, जैसे ही दबाएगा, ठीक है, बहुत ध्यान सुनो, ये एक एनिमल है, ये एक एनिमल है, हम जैसे प्लांट नहीं है, ये अपने बॉडी को दबा करके छोड़ दिया, ठीक है, बॉडी को अपने दबा करके और छोड़ देगा तो पानी के अंदर प्रेजेंट है, पानी के अंदर प्रेजेंट है, तो जो पानी होगा वो इस ऑस्टिया के रास्ते इसके बॉडी में एंटर करेगा। एम आई करेक्ट और नॉट? इस ऑस्टिया के रास्ते वो पानी इसके बॉडी में क्या करेगा, एंटर करेगा। जल्दी बताइए मैं करेक्ट बोल रहा हूँ कि नहीं बोल रहा हूँ, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए मैं करेक्ट बोल रहा हूँ कि नहीं बोल रहा हूँ। गुड, चलो ठीक है, तो यहाँ तक पॉइंट समझ में आ गया आप लोग को। अब देखो बेटा, पानी के साथ, बहुत ध्यान से सुनिएगा, पानी के साथ कुछ ऑर्गेनिज्म भी तो आएँगे भाई। साल्टी वाटर में रह रहा है तो साल्टी वाटर में छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म भी तो हैं, आखिर वो भी तो आएँगे पानी के रास्ते, इस पोर के रास्ते इसके बॉडी के अंदर आ जाएँगे। सबको समझ में आया? पानी के रास्ते, पानी के रास्ते, ठीक है, ऑस्टिया के थ्रू कुछ जो एनिमल्स हैं, छोटे-छोटे जो एनिमल्स हैं वो इसके बॉडी में आ जाएँगे। Point should be clear, body के अंदर आ गए। अब वो इस एनिमल को क्या कर लेगा, वो इस एनिमल को बॉडी के अंदर ये क्या करेगा, अपने बॉडी के अंदर वो इस एनिमल को पकड़ पकड़ लेगा, यानी इसके स्टमक है इसके अंदर, वो डायरेक्ट उसके स्टमक में चले जाएँगे और वो जितने भी एनिमल्स होंगे उस एनिमल्स को क्या करेगा, वो पकड़ लेगा।
सबको ये पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? से यस और नो, जल्दी बताइए। गुड, सबको ये किसको नहीं समझ में आया? चलो एक बार और कृतिका, बहुत ध्यान सुनो बेटा, एक बार और, one more time, listen it very carefully, एक बार और, यहाँ पे हम डायग्राम बना रहे हैं, एक बार और सुनो ध्यान से, ठीक है। सर एनिमल तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता, बेटा देखो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये पूरा एक ऑर्गेनिज्म है, ये बहुत ही बड़ा ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है, समुद्र के अंदर होता है। देखो बेटा यहाँ पे मैं छोटा सा डायग्राम इसका बना रहा हूँ, ये जान लो कि ऐसे है, ठीक है। यहाँ मान लो कि ऑस्टिया है, हम तीन ही बना रहे हैं एक प्रीव्यू देने के लिए आप लोगों को। ये एक ऑस्टिया है, ठीक है, इसने अपने बॉडी को पचका करके फुलाया, तो ये पानी के अंदर है, तो वाटर इस ऑस्टिया के थ्रू क्या होगा, एंटर होगा, ठीक है। ये बाहर पोर, जैसे मान लो कि ये हमारी बॉडी है, ये हमारी बॉडी है, ठीक है, तो यहाँ पे पोर है, समझ लो यहाँ पे पोर है, यहाँ पे पोर है, और इसके बीच भी, जैसे इसको बीच में, हमारे हाथ के बीचों बीच जो है वो इसका स्टमक है, स्टमक क्या कर तुरंत इसको पकड़ ले रहा है। तो इस पोर के रास्ते वाटर, वाटर के वाटर से, वाटर की मदद से कुछ ऑर्गेनिज्म जो होंगे, जो छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म होंगे, जो प्लांट होंगे, छोटे-छोटे प्लांट्स जो होंगे, जो समुद्र के अंदर प्रेजेंट होते होंगे, कुछ, कुछ भी प्लांट्स होंगे, छोटे-छोटे हरे भरे पत्ते वगैरह जो भी होते होंगे, वो भी जो है इस पोर के रास्ते, ये इस, इसे ऑस्टिया के रास्ते, ऑस्टिया के रास्ते इसके बॉडी में एंटर करेंगे। Am I correct और not? से यस और नो, जल्दी बताइए। Sir size of the pore, size of the pore बेटा according to the animals, according to the animals इसके साइज ऑफ द पोर में वेरिएशन होते हैं। जैसे मान लो अगर एक एडल्ट है, अगर एक एडल्ट इतना बड़ा एक, अगर इतना बड़ा एक ये एनिमल है, इतना बड़ा एक एनिमल है, जैसे एग्जांपल के तौर पे, तो वो उसका पोर जो होता है, पोर, पोर जो होता है वो कुछ सेंटीमीटर हम कहेंगे, कुछ सेंटीमीटर कहेंगे अप्रोक्सीमेटली, जान के मान के चलिए फाइव टू सिक्स सेंटीमीटर तक इसके ऑस्टिया हो सकते हैं, तो काफी बड़े होते हैं, ठीक है, और सर्किल में होते हैं। अब उसकी डायमीटर वगैरह मुझे नाप, नाप के नहीं मुझे पता। Arrhenius, that is clear और नॉट, प्लीज रिप्लाई। चलो ठीक है, बहुत अच्छे। तो यहाँ से वाटर, जैसे ही पूरे के पूरे वाटर और कुछ ऑर्गेनिज्म जो है वो इसके बॉडी के अंदर चले गए, तो ऑर्गेनिजम्स को ये क्या करेगा, पकड़ लेगा, और अपने बॉडी के अंदर ये ऑर्गेनिज्म को क्या करेगा, पकड़ लेगा। और इसको वाटर को बाहर निकालना है, क्योंकि वाटर का जरूरत तो है नहीं इसको, एनिमल्स खाने की जरूरत है इसको, ठीक है, तो वाटर को इसको बाहर निकालना है। तो जैसे ही ये क्या करेगा, उस एनिमल को पकड़ लेगा, ठीक है, उसको खाएगा, खूब जम के खाएगा, उसका यूटिलाइज करेगा, उसका यूटिलाइज करेगा, समझ में आ रहा है सबको, खाएगा, उस एनिमल को यूटिलाइज करेगा, ठीक है। अब खाने के बाद कुछ वेस्ट मटेरियल बचेगा, ठीक है, कुछ वेस्ट मटेरियल बचेगा, तो ये अपने बॉडी को क्या करेगा, ऐसे दबाएगा खूब तेजी से, ठीक है। नहीं बेटा, इसमें माउथ कहाँ है, ये माउथ का, मैंने माउथ कहीं लिखा है, कहीं मैंने माउथ लिखा है, कहीं मैंने माउथ नहीं लिखा है। अगर एक बात बताओ, अगर इसके पास माउथ होता और एनस होता तो मैं ये नहीं बोलता कि इसकी बॉडी कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, ठीक है, दोनों में डिफरेंस होता है बेटा, ठीक है। बहुत ध्यान सुनो, एक बार और देखो, एक बार और देखिए बीच में, एक बार और देखिए बेटा ध्यान से। तो ये इस ऑस्टिया की मदद से, ठीक है, ऑर्गेनिज्म इसके बॉडी के अंदर गया, ऑर्गेनिज्म जो है इसके बॉडी के अंदर गया, वो ऑर्गेनिज्म को खाया, चबाया, खूब बढ़िया से यूज़ किया, तो उसका वेस्ट कुछ निकलेगा। जैसे हम लोग खाना खाते हैं तो कुछ ना कुछ वेस्ट होता है, तो वेस्ट को बॉडी से बाहर निकालना है, तो फिर अपनी बॉडी ये खूब तेजी से क्या करता है, दबा देता है, दबा देता है। जो वेस्ट होता है वो इस ऑस्कुलम के रास्ते बाहर निकल जाता है। सबको समझ में आया कि नहीं आया? ऑस्कुलम के रास्ते क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है। ये सब पॉइंट समझ में आए कि नहीं आए? से यस और नो। सबको, सबको, I want everyone reply. चलो बहुत अच्छे, चलो बहुत अच्छा, चलो ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को दिमाग, यानी हम ये कह सकते हैं, अगर हमको पॉइंट एक लिखना है, पॉइंट अगर मुझे एक लिखना पड़े थर्ड पॉइंट, तो हम ये लिख सकते हैं ostia help for, ostia help for intake of food, intake of food and, and osculum help for removing of, removing of waste. Am I correct or not? Say yes or no. This point is should be correct or not? Good. चलो, मेरी इंग्लिश थोड़ी सी तंग है तो इंग्लिश में थोड़ी सी वो लोचा हो सकता है, मतलब थोड़ा बहुत गलती हो सकती है, चलो ठीक है, अब बेटा कुछ कुछ पॉइंट और पे आते हैं, थोड़े थोड़े पॉइंट्स पे और पे आते हैं। अब आप लोग देखो बेटा ध्यान से, यहाँ तक आप लोगों ने पढ़ा कि ऐसे ऐसे वैसे ऐसे वैसे होता रहता है, ठीक है। तो हम ऐसे वैसे के चक्कर में ना पढ़ के कैसे कैसे के चक्कर में पढ़ते हैं। देखो बेटा ध्यान से, ये समुद्री एनिमल है, ये यहाँ तक के पॉइंट सबको क्लियर है, यहाँ तक के पॉइंट सबको क्लियर है, से यस और नो, ठीक है। यहाँ तक के पॉइंट सबको क्लियर है, से यस और नो, गुड। चलो फोर्थ पॉइंट अगर हम देखें तो इसको कॉमनली कहते हैं, commonly, commonly called sponge, sponges, sponge, sponge कहते हैं, यानी स्पंज कहते हैं। ये दिमाग, ये ऐसे नॉर्मली पूछ देता है कभी-कभी ऐसे, हाँ तो ओके समझ में आ गया होगा इतनी बातें, ठीक है। तो कॉमनली कॉल्ड एज स्पॉन्ज, बहुत ध्यान सुनने दीजिए एक एक पॉइंट और। अब जैसे कि ये एक एनिमल है, तो जैसे ये एक एनिमल को खा रहा है, उसी तरह कुछ और भी एनिमल होंगे जो इसको भी खा सकते हैं। एम आई करेक्ट और नॉट? भाई अगर ये किसी एनिमल्स को खा रहा है तो भाई इसके ऊपर भी तो कुछ एनिमल्स होंगे, तो उसको इसको भी तो खा सकते हैं। एम आई करेक्ट? ठीक है, गुड, बहुत अच्छे। तो ये इसको बचने के लिए, इसको बचाने के लिए, इसको बचाने के लिए इसके बॉडी के ऊपर कांटे लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। उस कांटे लाइक स्ट्रक्चर को बोलते हैं spicules. Spicules help to protect, help to protect it from another animal, ठीक है। ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे। अब देखो बेटा, वहाँ पे मैंने दो तरीके का स्पिक्यूल बनाया है, ये आपके कोर्स में है नहीं, लेकिन एनटीएससी में तीन बार ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है, तो आप देख लीजिए। स्पिक्यूल्स जो होंगे, ये स्पिक्यूल्स जो होंगे वो दो टाइप के मैंने डायग्राम बनाए हैं, वहाँ पे देखिए ध्यान से। तो देखो बेटा, एक डायग्राम मैंने, एक डायग्राम मैंने सिंपल सा इस तरह बनाया है, सिंपल सा इस तरह बनाया है, देखो ये वाला, ठीक है। और दूसरा डायग्राम मैंने इस तरह बनाया है, ये डायग्राम, ठीक है, क्योंकि ये डायग्राम देखो ये वाला, ठीक है। तो अब यहाँ पे कंडीशन देखो बेटा, स्पिक्यूल्स टू टाइप्स के। एक स्पिक्यूल ऐसा है जिसमें दो तरफ नुकीला है, दो तरफ, इसको बोलते हैं बाईफिक्स्ड, बाईफिक्स्ड, और इसको बोलते हैं तीन तरफ नुकीला है जिसको बोलते हैं trifixed, trifixed. Now it was clear और not, say yes और no, bifix and trifixed, it was clear. चलो कितने पॉइंट्स बने, पाँच पॉइंट बने। अब कुछ और पॉइंट्स पे आते हैं बेटा, देखो ध्यान सुनिएगा, ठीक है। हम बहुत कुछ बताने वाले हैं। आपके बुक को जब ओपन करोगे तो मुश्किल से चार पाँच छः पॉइंट मिलेंगे आपको, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अभी आपने पि-, पिछला प्रोटोजोआ में देखा तो आप अप्रोक्सीमेटली टेन पॉइंट मिले थे, यहाँ पे भी अभी तक आप लोगों को पा-, पाँच पॉइंट मिले। बहुत सारे पॉइंट्स और देखते हैं बेटा, देखो ध्यान से। यहाँ तक के पॉइंट्स क्लियर हो गए आप लोगों के। अब मैं तीन पॉइंट को यहाँ से डिलीट करूँगा और बहुत ध्यान से देखिए और पॉइंट्स। पांचवा पॉइंट है, फिर आते हैं छठवें पॉइंट्स के ऊपर। अब आप लोग आंसर बताओगे, जो पहले बताएगा देखते हैं किसके, कि, कौन पहले आंसर बताता है। Let's see. ये ऑर्गेनिज्म, ये ऑर्गेनिज्म इसी तरह खड़ा रहता है, इसी तरह खड़ा रहता है। अगर इसको हम बीच में से कट कर दें तो क्या ये दो भागों में डिवाइड होगा? से यस और no? Good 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 good. तो which type of symmetry is present in this organism? Sakshi divide होगा बेटा? नहीं अक्षय, बायोलॉजी में बताइए। हाँ गुड ऋषभ, गुड कृतिका, सिम एसिमेट्री नहीं। देखो बेटा ध्यान से एक बार और देखो ध्यान से, लिसन इट वेरी केयरफुली। ये ऑर्गेनिज्म ऐसे खड़ा रहता है, जैसे खड़ा है वैसे ही खड़ा रहता है। इसको बीच में से कट कर दें, बीच में से कट करेंगे ना, खड़ा है और बीच में से कट कर देंगे तो दो बराबर भागों में बट जाता है। ऐसी सिमेट्री को बोलते हैं रेडियल सिमेट्री, बायोलॉजी में बोलते हैं रेडियल सिमेट्री, ये याद कर लीजिएगा। Radial symmetry is present in that, ठीक है बेटा। अब दो मिनट बाद ये बंद होने वाला है, तो दोबारा प्लीज लॉगिन आ जाइए आप, दोबारा फिर आ जाइए आप लोग, क्योंकि ये बेचारा बंद। देखिए तो यहाँ तक के पॉइंट्स को आपको क्लियर समझना पड़ेगा, ठीक है। देखो पहली बात, दूसरी बात ये है, कि यहाँ पे क्या है, इसके पास अब फिर एक क्वेश्चन हम आपसे पूछने वाले हैं, बहुत ध्यान सुनिएगा, फिर एक क्वेश्चन तुरंत कमेंट बॉक्स में जाइएगा। इसके पास ना तो माउथ है ना तो एनस है, तो ऐसे एनिमल जिनके पास माउथ और एनस नहीं होता है उसको क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, कैसा डाइजेस्टिव सिस्टम है, कंप्लीट है कि इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, जल्दी बताइए। कंप्लीट डाइजेस्टिव, हाँ गुड बेटा, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। यहाँ पे देखो बेटा क्या है कि ना तो इसके पास माउथ है ना तो, अच्छा हम लोग का कंप्लीट होगा कि इनकम्प्लीट होगा, आप बताइए, हम लोग का कंप्लीट होगा कि इनकम्प्लीट होगा? Complete, good. इसके पास ना तो माउथ है ना तो एनस है, यानी सातवां पॉइंट हो जाएगा incomplete digestive system, digestive system. अब बताओ रेस्पिरेशन और रेस्पिरेशन कहाँ से होगा, रेस्पिरेशन ये कहाँ से कर रहा होगा, रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन ये कहाँ से कर रहा होगा? नहीं गलत ऋषभ, ऋषभ गलत बेटा, वो खाना खाने के लिए है। जैसे हमारी माउथ है ना, माउथ मेरा खाना खाने के लिए है, ठीक है, नाक हमारा रेस्पिरेशन करने के लिए। उस तरह क्या इसके पास ऐसा कोई, कोई आ, क्या बोलते हैं ऑर्गन है अलग अलग, क्या इसके पास कोई ऑर्गन है जिससे ये खाना अलग से खाए और रेस्पिरेशन अलग से ले? तो आप बोलेंगे नहीं। इसलिए रेस्पिरेशन जो होगा, यानी सेवेंथ अगर एट्थ पॉइंट देखें, जो रेस्पिरेशन होगा, respiration through general body surface, जैसे अमीबा में हो रहा था ना, ऐसा ही इसमें रेस्पिरेशन होगा, कोई नया रेस्पिरेशन इसमें नहीं होगा। पॉइंट should be clear और नॉट, पॉइंट समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? ठीक है, गुड। नौवां पॉइंट, ठीक है, reproduction, reproduction by budding. Budding आप लोग नहीं पढ़े होंगे, एक कुछ लोग पढ़े होंगे, कुछ लोग नहीं पढ़े होंगे, वो देख लीजिए। बडिंग क्या है बेटा, देखो जैसे मान लो कि पढ़े हैं, कोई बात नहीं, जैसे मान लो कि यहाँ पे ये एक, अगर ये एक बंदा है, मतलब ये है, तो इसके हल्का सा इसमें क्या आ जाएगा, पोर आ जाएगा, इसको बोलते हैं बर्ड। इसको थोड़ा सा निकल जाएगा, आउटग्रोथ निकल जाएगा, that is called as bud. यही बर्ड आगे चल के, यही बर्ड आगे चल के एक खूब बड़ा बनाएगा, और फिर ये जब बड़ा हो जाएगा तो ये बॉडी से डिटैच हो जाएगा।
ठीक है, तो एक पेरेंट बॉडी से दो पेरेंट बनाना इस बर्ड मेथड की प्रोसेस से, इसी प्रोसेस को बोलते हैं बर्डिंग। तो ये बर्डिंग होता है, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ जाए बेटा। अब जो बताने जा रहे हैं उसमें थोड़ा सा आप लोग का दिमाग खराब होगा, पहली चीज। दूसरी चीज हम बता, दूसरी चीज हम बता रहे हैं आप लोगों को, ठीक है, दिमाग थोड़ा सा खराब होगा यहाँ पे जो आप बताने जा रहे हैं। अब दसवां पॉइंट, और थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट होगा, लेकिन listen it very carefully, carefully means carefully, बहुत ध्यान सुनिए। ये पूरा का पूरा इसकी बॉडी जो है वो डिपेंडेंट है वाटर पे, चाहे वो कैसा भी वर्क हो। अगर इसको एक जगह से दूसरे जगह भी मूव करना है, ठीक है, तो खूब तेजी से वाटर का बहाव आएगा, तो वाटर के मदद से ही वो एक जगह से दूसरे जगह क्या कर सकती है, मूव कर सकती है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, वाटर ही इसको जो है वो पूरा का पूरा खाना दे रहा है, क्योंकि वाटर से के वाटर से ही ये क्या ले रही है, पूरा का पूरा न्यूट्रिशन ले रही है। समझ आया? यानी पूरा का पूरा डिपेंडेंट किस पे है, वाटर पे डिपेंडेंट है, ठीक है। अब बहुत ध्यान से सुनिएगा जो हम बताने वाले। अब एक सिस्टम इन सब के बॉडी में प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं water canal system. Water canal system. Confuse मत होइएगा क्योंकि ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो हम बताते चल रहे हैं, उसको ध्यान से सुनेंगे आप लोग, ठीक है। वाटर कैनाल सिस्टम में क्या है बेटा, देखो बहुत ध्यान से देखो, ठीक है। ये केवल ऑस्टिया को लिया है। सपोज कर लो कि एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है, ये एक एस्कॉन का डायग्राम है, इस डायग्राम का नाम एस्कॉन है, ठीक है। इसके ऑस्टिया को, एक ऑस्टिया को जब कट करके अंदर तक कट करके देखा गया, अंदर तक कट करके देखा गया, ठीक है, तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कि मैंने इस ऑस्टिया को कट करके देखा तो मुझे कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिखा। ये पोर है, ये ऑस्टिया पोर है और ये उसका पार्ट है। सबको समझ में आ गया कि नहीं आया ये पार्ट? ये समझ में आया कि नहीं आया, तभी हम आगे चलेंगे। जल्दी जल्दी रिप्लाई दीजिए, रिप्लाई दीजिए तुरंत, सबका रिप्लाई आना चाहिए। वंस, चलो एक बार और देखो, गुड गुड, बहुत बढ़िया। चलो एक बार और देखो, बहुत ध्यान सुनेगा।
एक बार और देखिए इसको ध्यान से। मैंने क्या किया, सपोज कर लो कि ये एक एस्कॉन एक एनिमल है, उसका नाम है एस्कॉन। जैसे प्रोटोजोआ आप लोगों ने पढ़ा था, तो प्रोटोजोआ में बहुत सारे एग्जाम्पल थे, अमीबा था, पैरामीशियम था, यूग्लीना था, प्लाज्मोडियम था। तो उसी तरह पोरीफेरा में ये तीन एग्जाम्पल मैंने लिख दिया, एस्कॉन, साइकॉन और स्पॉन्जिला। ठीक है, अब मैंने बोला कि ये डायग्राम जो मैंने बनाया है वो एस्कॉन का डायग्राम है। इसी तरह सारे डायग्राम होंगे, बस उसमें क्या चेंजेस रहती है मैं बताने जा रहा हूँ। देखो ध्यान से, जब इसके इस ऑस्टिया को, इस ऑस्टिया को इतने पार्ट को मैंने कट करके और इलेबोरेट करके देखा, यानी बड़ा करके। जैसे एग्जांपल के तौर पे आप लोग को पता होगा, आप लोग क्लास सेवेंथ एट्थ में देखते होंगे कि लीफ का एलएस, जैसे मान लो ये लीफ है, ठीक है, तो थोड़ा सा कट करके यहाँ पे डायग्राम खूब बड़ा सा इसका दी, दी, दिया होता होगा, ठीक है, इस तरह डायग्राम वगैरह दिया रहता होगा। उस तरह सेम कंडीशन इसका मैंने किया, इसके ऑस्टिया को मैंने यहाँ पे कट किया और उसको देखा तो उसका स्ट्रक्चर, जैसे मान लो कि ये बॉडी की वॉल है, यानी ये बॉडी है, ठीक है, और ये पोर है, दैट इसी, इसी के रास्ते वाटर क्या करता है, एंटर होता है। यही है क्या है, ऑस्टिया। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? से यस और no, then we will proceed. Reply everyone please, reply everyone please reply. ठीक है, सबको समझ में आना चाहिए सबका, हाँ ठीक है, गुड गुड। चलो अब आगे चलते हैं। जैसे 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 आप लोगों ने प्रोटोजोआ देखा, याद आ रहा हो प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ भी मैंने कल प्रीवियस लेक्चर में पहले पढ़ाया था। अगर प्रोटोजोआ लर्न दिमाग में बैठा होगा प्रोटोजोआ, तो आपको याद होगा कि मैंने एमीबा का स्ट्रक्चर बनाया पहले, जिसका इर्रेगुलर स्ट्रक्चर था। फिर पैरामीशियम का स्ट्रक्चर बनाया जो थोड़ा सा रेगुलर स्ट्रक्चर था, ठीक है, जिसके अंदर दो न्यूक्लियस थे। फिर यूग्लीना का स्ट्रक्चर बनाया जिसके पास एक न्यूक्लियस था, थोड़ा सा बड़ा स्ट्रक्चर है। यानी जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, वैसे बॉडी का स्ट्रक्चर जो है, जो बॉडी का स्ट्रक्चर है वो एडवांस होता जा रहा है। ये पॉइंट दिमाग में बैठा लिए कि नहीं बैठा लिए, सही है और नो। चलो अब आगे देखते हैं बेटा, ध्यान से देखते हैं बेटा, ध्यान से एक एक पॉइंट देखते रहो। देखो तो जब इसके, इसके जो एस्कॉन, जो एग्जांपल एस्कॉन है उसके को देखा गया, उसका ऑस्टिया देखा गया, तो हमको इस तरह का ऑस्टिया दिखा। उस तरह जब साइकॉन है, जैसे मान लो कोई साइकॉन है, उसकी बॉडी का देखा गया तो उसकी बॉडी का थोड़ा सा चेंज था, इस तरह डायग्राम था उसके ऑस्टिया का, ये ऑस्टिया है और यही पोर है जिसके रास्ते वाटर वगैरह अंदर होता है। ये पॉइंट समझ में आया? थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता जाएगा हमेशा। समझ में आया कि नहीं आया? यस और नो? गुड, कॉम्प्लिकेटेड करते रहिए और कुछ मत करिए, बस कॉम्प्लिकेटेड करते रहिए, ठीक है, गुड। स्पॉन्जिला में आए तो और कॉम्प्लिकेटेड कर दीजिए, और कॉम्प्लिकेटेड कर दीजिए। यही यही क्वेश्चन जो है कितने बार घुमा फिरा करके, ठीक है, कितने बार घुमा फिरा करके कितने बार पूछा गया है एनटीएसई में। अब इसका नाम पूछा जाता है, ये तो नॉर्मल है, ठीक है। अब ये पूरा का पूरा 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 क्या कर रहा है कि वाटर को अंदर ला रहा है, यानी वाटर कैनाल सिस्टम है ये, वाटर कैनाल एक सिस्टम बना रहा है, यानी वाटर की मदद से एक सिस्टम बना रहा है। तो ऐसा सिस्टम जिसमें बहुत ही सिंपल ऑस्टिया होता है, बहुत ही सिंपल होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं एस्कॉन। देखो इसका नाम भी एग्जाम्पल याद, याद हो जाएगा कि एग्जाम्पल एस्कॉन होगा और उसमें water canal system, water canal या वाटर वैस्कुलर सिस्टम होगा, वाटर वैस्कुलर सिस्टम भी कई कई बुक में मिलेगा, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। तो इसमें जो सिंपलेस्ट वाला जो होता है, सिंपलेस्ट वाला जो वाटर वैस्कुलर सिस्टम होता है उसका नाम है एस्कॉन। जो उससे थोड़ा डिफिकल्ट होता है उसका नाम है साइकॉन, ठीक है। ये वाटर, ये वाला, ये जो एग्जांपल है और ये वाटर वैस्कुलर सिस्टम है, ये याद करने का, तो इसलिए मैंने तीन एग्जांपल बहुत इजी इजी लिया। लेकिन लास्ट वाले का नाम है ragon, R A G O N, ठीक है। ये पॉइंट्स क्लियर हुए कि नहीं हुए? सही है और नो? नो, गुड, बहुत बढ़िया बेटा, नो सर, गुड बेटा। अब देखो ध्यान से, इसका मतलब तुम लिख रहे होगे, देखो ध्यान से, ये एक बातें क्लियर हो गई कि ये कैसे डायग्राम बनाया मैंने, से यस और नो, ये डायग्राम कैसे बना ये तो पता चल गया, से यस और नो। चलो ठीक है, चलो ठीक है, ठीक है। अगर डायग्राम क्लियर है, देखो बेटा मैंने पहले ही बोला कि इसकी पूरी की पूरी बॉडी वाटर पे डिपेंडेंट है, यानी वाटर के ही एक सिस्टम पे डिपेंड है, उसका नाम दे दिया गया है वाटर वैस्कुलर सिस्टम या वाटर कैनाल सिस्टम, ठीक है। अब हमने जब साइंटिस्ट ने देखा, ठीक है, साइंटिस्ट ने देखा कि भाई यहाँ पे तो वाटर ऐसे जा रहा है सिंपल से, और सिंपल ऐसे घूम रहा है, सिंपल है। फिर आगे गया तो देखा एक ऑस्टिया ऐसा है जिसमें वाटर बहुत ज़्यादा घूम रहा है, अलग सिस्टम होगा। समझ में आ रहा है? ये ये पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? सही है और नो?
गुड भाई वाटर के मूवमेंट पे जाओ, वाटर के मूवमेंट पे जाओ। देखो यहाँ पे क्या है, वाटर जो आ रहा है, यहाँ से जो वाटर आ रहा है वो बहुत ही सिंपल तरीके से घूम करके घूम रहा है, बस सिंपल तरीके। यहाँ पे क्या हो रहा है, थोड़ा सा डिफिकल्ट जा रहा है, यानी ऊपर नीचे ऊपर नीचे थोड़ा सा डिफिकल्ट, और यहाँ पे सबसे डिफिकल्ट जा रहा है, यानी सबसे डिफिकल्ट, ठीक है, यानी ये सबसे डिफिकल्ट। इसका हम देखो बेटा, तो ये समझ में आ गया। तो तीन टाइप के सिस्टम उन्होंने देखे, तीन ऑर्गेनिज्म के बारे में जब उन्होंने देखा तो तीन ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग ये सिस्टम थे कि वाटर ऐसे ऐसे मूव कर रहा है, तो उसी को नाम दे दिया गया अलग से। एक का वाटर वेस्कुलर सिस्टम का नाम है एस्कॉन, एक का नाम है साइकॉन, एक का नाम है रेगॉन। Now it was clear और not, say yes और नो। सबको, सबको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है, अब बेटा देखो सबको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, से यस और नो। गुड कृतिका, अरेनियस योर रिस्पांस। चलो ठीक है साक्षी गुड। रेगॉन, हाँ रेगॉन नहीं समझ में आया, गुड बेटा बहुत अच्छी बात है। देखो बेटा ध्यान से, ये सिंपलेस्ट था तो इसका नाम दे दिया, केवल नाम है वो, केवल नाम है। सिंपलेस्ट था एस्कॉन नाम दे दिया गया, थोड़ा सा मुड़ा, थोड़ा सा मुड़ा तो इसको साइकॉन नाम दे दिया गया, बहुत ज्यादा मुड़ गया तो इसको रेगॉन नाम दे दिया गया, और कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। अब क्वेश्चन देखो मैं बनाता हूं इससे, वो आप समझ जाओ तो इसका नाम भी समझ में आएगा। अब एक बात बताओ, अगर कोई ऑर्गेनिज्म सपोज कर लो, कोई ऑर्गेनिज्म अगर ऑस्ट्रिया के थ्रू आता है, एंटर करता है, ठीक है, तो सबसे ज्यादा परेशानी इन तीनों में से उसमें किसमें होगी? उसको सबसे ज्यादा परेशानी उसको किसमें? रेगॉन में होगी। गुड, रेगॉन में क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे देखो बहुत ज्यादा ऊपर नीचे वाला प्रोसीजर है। यहाँ पे क्या है, अगर मान लो यहाँ पे क्या है, वो एक कंडीशन है, वहां तुरंत आ सकता है, तुरंत निकल सकता है, हो सकता है वो तुरंत आए तुरंत निकल जाए यहाँ पे एस्कॉन में, क्योंकि सिंपलेस्ट है, थोड़ा देर के लिए पोर ओपन रहेगा तो तुरंत आएगा, तुरंत हो सकता है निकल जाए, ये भी हो सकता है, ठीक है, कि तुरंत आए तुरंत निकल जाए, क्योंकि सिंपल है। लेकिन यहाँ पे आएगा तो यहाँ पर ही मान लो थोड़ा बहुत सिंपल है, लेकिन यहाँ जब आएगा तो बहुत ही ज्यादा फोल्डिंग है, ठीक है, तो उसको निकलने में प्रॉब्लम होगी, यानी वो टाइम लेगा। समझ में आया कि नहीं आया? से यस और नो। यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया? से यस और नो। सबको, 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 सबको। साक्षी, चलो ठीक है। तो वाटर वाटर वेस्कुलर सिस्टम इसमें तीन टाइप्स के होते हैं। ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, ठीक है। मतलब क्यों पूछा जाता है बेटा, हम रीजन हम आपको बता देते हैं कि किसी भी टेंथ लेवल की बुक में आपको ये जल्दी नहीं मिलेगा, ठीक है। और जो स्कूल में मैक्सिमम स्कूल में जो टीचर्स पढ़ाते हैं वो इस चीज़ को नहीं बताते हैं, उनको मालूम तो होता है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ वो टीचर हैं, मेरे नज़र में वो टीचर हैं तो उनके, उनके, उनको नॉलेज अधिक है, नॉलेज अच्छी है, ठीक है, तो उनको पता होता है, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, मिस हो जाता है, नहीं बता पाते, ठीक है। लेकिन हमको मेरे दिमाग में जितना चलता रहता है मैं उतना बता देता हूँ, ठीक है। तो तीन वेस्कुलर सिस्टम है, that is ascon, sycon and rhagon. ये तीन सिस्टम जान लीजिए, ठीक है। ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है क्योंकि स्कूल वाले टीचर केवल, ए, स्कूल के एग्जाम के बेसिस पढ़ाते हैं, हम लोग जो पढ़ाते हैं वो पूरा एनटीएसई ओलंपियाड के बेसिस पढ़ाते हैं, ठीक है। पिछले ही साल अभी आपको लोग कितनी बार बताया आप लोगों को, पिछले ही बार हम ही लोग के बैच का अभय जो है वो उसका एनटीएससी क्लियर हुआ है, ठीक है। तो उसने पूरा के पूरा यही, यही सब पढ़ा था, यही बोला सर यही क्वेश्चन आए थे जो आप पढ़ा दिए थे मैक्सिमम। और सही बता रहे हैं, मैं अलग से कोई एनटीएससी ओलंपियाड की क्लासेस में नहीं लेता हूँ, क्योंकि मैं देखो बेटा, आप जो भी आपके पास बुक होगा, ठीक है, जो भी आपके पास साइड बुक होगा बायोलॉजी की, ठीक है, आप उसमें ये चैप्टर ओपन करो, डाइवर्सिटी इन living organism, ठीक है, आपको बहुत ज़्यादा पॉइंट मिलेगा इसमें, ठीक है, तो चार पाँच या मैक्सिमम छः। मैं हर एक फाइलम में, हर एक उसमें फाइलम में मैं कम से कम कुछ नहीं बताऊंगा तो आपको टेन या नाइन पॉइंट्स बताते जाऊंगा, और ऐसे ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो आप ही लोग बोलेंगे मुझे कि सर ये भी लिखिए, ये भी लिखिए, वो भी लिखिए। यहाँ तक के पॉइंट्स क्लियर हुए कि नहीं हुए? से यस और नो। सबको ये पॉइंट समझ में आ गए? देखो बेटा, तो पॉइंट्स अगर समझ में आ गए, ठीक है, देखो लेक्चर में उतनी मस्ती तो नहीं किए हम। सर what is water, एक मिनट देखिए क्या लिखा था भाई, एक बार देख ले। What is water vascular system. हाँ देखो बेटा ध्यान से, बहुत ध्यान से सुनिएगा। अभी आपको आएगा वाटर कैनाल सिस्टम, इसको एक और नाम दिया जाता है, वो भी नाम आप लोग याद कर लीजिए, वाटर कैनाल सिस्टम। अच्छा लिखे तो हैं वाटर कैनाल सिस्टम। देखो बेटा ध्यान से, वाटर वेस्कुलर सिस्टम और वाटर कैनाल सिस्टम। जैसे आप लोगों ने, हम एक छोटी सी बात बताते हैं, सुनते जाओ ध्यान से। क्लास सेवेंथ में आप लोगों ने कुछ वैस्कुलर सिस्टम पढ़ा था, वैस्कुलर सिस्टम नाम का कुछ पढ़ा था क्लास सेवेंथ में, याद करिए कुछ पढ़ा था। What is vascular system?
तो आपने वहाँ पे पढ़ा होगा, ठीक है, तो वहाँ पे आपने ये पढ़ा होगा कि जाइलम और फ्लोएम को मिला करके हम बोलते हैं वेस्कुलर सिस्टम, ठीक है। जाइलम और फ्लोएम को मिला करके हम क्या कहते हैं, एक वेस्कुलर सिस्टम, जो थोड़ा बहुत गलत है, ठीक है, लेकिन थोड़ा बहुत सही भी है। गलत क्यों है उसका रीजन हम बता चुके हैं, ठीक है, टिश्यू चैप्टर में हम बता चुके हैं कि क्यों वो गलत है, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज हम बता रहे हैं, सुनो ध्यान से। अब यहाँ पे हम क्या है, यानी वेस्कुलर सिस्टम है, व्हाट, किसका वेस्कुलर सिस्टम है, ठीक है, वाई अरेनियस वाई का एग्जांपल जब हम आपके रिकवरी क्लास, जब आप लोग तैयार हो जाएँगे रिकवरी क्लास के लिए, सारे बच्चे जब तैयार हो जाएँगे रिकवरी क्लास के लिए, तब हम रिकवरी क्लास लेंगे, ठीक है। इतना जल्दी ऐसे नहीं ले सकते क्योंकि टेंथ की रिकवरी क्लासेस चल रही हैं, ठीक है। अब देखो बेटा ध्यान से, वहाँ पे वो वेस्कुलर सिस्टम था, प्लांट में वेस्कुलर सिस्टम था। अगर यहाँ पे केवल वेस्कुलर सिस्टम लिखते तो जाइलम और फ्लोएम आपका ध्यान में आता कि भाई जाइलम और फ्लोएम को वेस्कुलर सिस्टम यहाँ पे भी कर रहे हैं, नहीं, इसलिए मैंने यहाँ क्या लिख दिया, वाटर वेस्कुलर सिस्टम, क्योंकि पूरा का पूरा क्या फ्लो इधर से उधर कर रहा है, तो वाटर का फ्लो इधर से उधर हो रहा है, क्योंकि इसकी पूरी की पूरी जो बॉडी वर्क कर रही है वो किस पे वर्क कर रही है, तो वाटर पे वर्क कर रही है, ठीक है, इसलिए इसका नाम दे दिया गया वाटर वेस्कुलर सिस्टम, क्योंकि जो भी काम इसके बॉडी में हो रहा है, चाहे वो इसका मूवमेंट हो, चाहे इसको खाना खाना हो, चाहे इसको कोई चीज रिमूव करना हो, किसी जरूरत पड़ गया, वाटर की जरूरत पड़ रही है। यानी पूरी की पूरी बॉडी किस पे डिपेंड है, वाटर पे। अभी आप लोग थोड़े दिन, थोड़ी देर दिन बाद, ठीक है, हम पढ़ाएँगे स्टारफिश के बारे में। जब आप स्टारफिश के बारे में जब पढ़ाएँगे ना, तो उसमें भी एक वाटर वेस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट होगा। अगर आप सर्च करना चाहें तो गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, उसका नाम है ambulacral water vascular system, ambulacral. वहाँ याद नहीं करना पड़ेगा, अपने आप लर्न हो जाएगा। कभी गूगल पे सर्च करिए एम्बुलैक्रल वाटर वेस्कुलर सिस्टम, क्योंकि स्टारफिश की भी जो बॉडी होती है वो देखो बेटा, बहुत ध्यान सुनो, सब लोग सुन रहे होंगे, बहुत ध्यान से सुनो, ध्यान से, ठीक है। आज हम व्हाट्सएप ग्रुप में हैं तो हमको पता है कि आप लोग को उतना इंटरेस्टिंग तो आज का लेक्चर लगा नहीं, क्योंकि मैंने हमने मस्ती नहीं की, केवल पढ़ाया मैंने, तो मुझे थोड़ा रिस्पॉन्स थोड़ा सा अच्छा नहीं आएगा, लेकिन that's okay, listen very carefully, देखिए ध्यान से, लिसन इट। कभी भी जब हम लोग को दौड़ना रहता है, बहुत ध्यान से देखिएगा, जब हम लोग को दौड़ना रहता है ना, तो हम लोग क्या करते हैं, पैर पे पूरा प्रेशर लगाते हैं। कभी भी ध्यान से देखो, ध्यान से, हम लोग क्या करते हैं, पैर पे पूरा प्रेशर लगाते हैं, ठीक है, और पैर को पीछे ढकेलते हैं, पैर को हम लोग पीछे ढकेलते हैं और आगे क्या करते हैं हम लोग, मूव करते हैं। एम आई राइट और रॉन्ग, एम आई राइट और रॉन्ग?
That is correct और नॉट? सबको समझ में आ गया? अब देखो बेटा, अभी यही चीज इसमें भी है। इसको मान लो मूव करना है, इसको मान लो मूव करना है तो वाटर, अब ये एनिमल है ना, ये अप, ये जिस तरह से मन करे उस तरीके से ये वाटर को फ्लो कर सकता है, वाटर को एब्जॉर्ब करेगा और फिर इसमें ऐसे मूव करेगा, ऐसे फ्लो करेगा जैसे उसको आगे जाना है या पीछे जाना है। बहरहाल अभी उसको छोड़ दीजिए। यहाँ पे इसको देखिए स्टार फिश का, जब स्टार फिश का मेरे को बेटा मेरे को स्टार बनाने नहीं आता है, थोड़े बहुत स्टार बन जाते हैं मेरे से क्योंकि भाई मेरा ड्राइंग उतना अच्छा नहीं है, ठीक है। तो स्टार फिश का क्या कंसेप्ट है, स्टार फिश का क्या कंसेप्ट है, ये इसके फुट होते हैं, ये इसके पैर होते हैं, यहाँ पे इसके ट्यूब होते हैं, इसको ट्यूब फिट कहते हैं। कभी भी स्टार फिश का डायग्राम देखेंगे तो ये क्या करता है, ये वाटर को यहाँ से लेगा, खूब ज्यादा वाटर को भर लेगा, इसके बॉडी के अंदर भर लेगा। अब जैसे मान लो इसको इधर मूव करना है, मान लो इसको इधर भागना है, ठीक है, तो यहाँ से वाटर को एब्जॉर्ब किया, खूब वाटर ले लिया और पूरे के पूरे वाटर को इधर फ्लो कर देगा, पूरे के पूरे वाटर को इधर फ्लो कर देगा ताकि ये वाला जो इस पे प्रेशर पड़े और ये तुरंत क्या करे, इधर मूव करे। समझ में आया? ठीक है, थोड़ा बहुत समझ में आ गया, then it's okay, no problem. Because अभी जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो आप लोग देखेंगे इसमें इकाइनोडर्मेटा में जब हम पढ़ाएँगे इकाइनोडर्मेटा तो आप लोगों को पता चल जाएगा।